मनु शत्रुपा जी प्रभू की उपाशना करते हैं महराज मनु माता सत्रुपा बरबस आज माता पिता अपने संतान को देना नहीं चाहते तो संतान छाती पर बैठ कर छूरा लेके मारने के लिए तयार है कि पिता जी माता जी अपने सारी जमीन जायजात का हकदार मुझे बना दो लिख दो मेरे नाम पर पर वो कैसा समय था कि अपने बड़े पुत्र को बरबस जवर जस्ती राज सौंप दिया और माता सत्रुपा को लेकर बन में गए नेमिसा रण्य में अठासी हजार संतों की कुटिया थी उसमें बैठ बैठ करके सत्संग सुना आत्म ज्ञान को प्राप्त क्या कौंसा ज्ञान द्वादस अक्षर मंत्र पुनी जपई सहित अनुराग बासुदेव पदपंकरुह दंपति मन अतिलाग संतों ने द्वादसाक्षर मंत्र का उपदेश दिया लोग कहते हैं ओम नमा भगवते वासुदेवाय ये द्वादसाक्षर मंत्र है पर उस समय तो हिंदी भाषा संस्कृत भाषा भी नहीं थी देखिए किस भाषा में द्वादसक्षर का मतलब पांच ज्ञानिंद्री पांच करमिंद्री इग्यारवा मन बारवी बुधी इन सबसे परे जो ग्यान है नाम रूप गति अकत कहां आनी समुझत सुखदन परत बखानी अकतनिय अवर्णनिय जो जीब जिसको छू नहीं सकती वो अबिनाशी अक्षर का ज्यान संतों ने मनु महराज और माता सत्रुपा को दिया सुमिरण ध्यान में अन पानी त्याग दिया कोई तो जवरदस्ती त्यागता है लेकिन भाईयों बेहनों मनु महराज का मन इतना रम गया कि मन ही को तो भूख लगती है मन बहिर मुखी हो तो उसको भूख प्यास आलस सब कुछ सताता है राग द्वेस त्रिशना सब कुछ सताता है यही मन जब अंतर मुखी हो जाता है उस शबद की ध्वनी में जुड़ जाता है जब मन ही शान्त हो गया स्री महराज जी के प्रवचन में वो आत्म दर्शन किताब आप पढ़िये स्री महराज जी के प्रवचन में है कि जब तेज आंधी चलती है तो अपने साथ रेत, मिट्टी, पत्तों, दुरगंद और सुगंद को अपने साथ उड़ा कर चलती है पूरा वाता बरण धूल से, पत्तों से, आंधी में भर जाता है पर वही हवा शान्त हो गई, इस्थिर हो गई तो सारे धूल, मिट्टी, कंकड, पत्तर सब नीचे जड़ जाते है आकाश पवित्र हो गया, धूल, धूआ, सब छंट गया इसी तरह मन की गती है जब ए मन बाहरी जगत में भटकता रहता है तो अपने साथ भले बुरे संसकारों को अच्छाई बुराई पाप पुन्य ये सब गंदगी को राग द्वेस छल कपट इन सब गंदगी को ढोता रहता है पर जब यही मन प्रभू के नाम में जुड़ जाता है केंद्रित हो जाता है तो इस मन के सारे कलुश कलुमश सब धीरे धीरे चट जाते हैं अब जिसका मन ही अंतर मुख हो गया उसको भूख प्यास क्या लगेगा वायू का अहार क्या अंत में वायू का भी त्याग कर दिया कि प्राणों की गती जब रुक जाती है वहाँ प्राण का आना जाना भी बंद हो जाता है रुक गई प्राणों की स्थिती गती रुक गई मनु महराद ने वायू का भी त्याग कर दिया बीधि हरी हर तप देखिय पारा मनु समीप आये बहु बारा मांगमु बर बहु भाति लुभाए परमधी रनाही चलाही चलाए ब्रम्ह विष्णु शंकरजी जो त्रिदेव हैं स्त्रिष्ट की रचना पालन और संधार करते हैं ये तीनों देव प्रगट हो गए कि मांग हूं बर मनु महराज आपको क्या चाहिए मांगो पर मनु महराज कहते हैं कि जिससे आप भी मांगते हैं बरदाएक बरदान जो स्वरूप बस सीवमन माही जेही लागी मुनि जतन कराही सोभु सुन्दी मन मानस हंसा अगुन सगुन जेही नीगम प्रसंसा देखिया हूं हामसोई रूप भारी लोचन क्रिपा करहूं प्रणतारति मोचन जो भगवान शंकर के मानसरवर में हंस भगवान बिराजमान हैं जिनका निरंतर शंकर जी ध्यान करते हैं जो कागवु सुन्दी जी के मानसरवर में निरंतर बिहार करते हैं उस महाप्रभू स्री हंस भगवान का मैं साक्षात दर्शन करना चाहता हूं और मैंने सुना है कि भगवान अपने भगतों की पुकार सुनते हैं मुझे पुर्ण विश्वास है कि मेरे सामने प्रभू हंस प्रगट होकर हमारी इक्षाओं को पुर्ण करेंगे नील सरो रूह नील मनी नील नीर धर स्याम लाजई कोटी अंग कोटी कोटी सत काम जिनके अंग की सोभा करोडो करोडो काम देवों से मिलाया नहीं जा सकता अत्यंत मनोहर उनकी आखें कैसी थी उनका दात कैसा था उनकी नासिका कैसी थी मनु महराज और सत्रुपा माता ने अपने सामने नीला आकाश आकाश अनन्त है ओ नील है नील का मतलब अनन्त भगवान स्री हंस भगवान के स्वरूप को देखकर एक तक तकी लगाए रहे अपने सरीर की दशा भूल गए और उन्होंने यही बरदान मांगा कि मुझे आपके जैसा पुत्र चाहिए भगवान कहते हैं कि पुत्र तो मेरे जैसा मेरे जैसा तो कोई है नहीं मेरे जैसा तो मैं ही हूँ इसलिए राजन मैं तुम्हारे घर में पुत्र रूप में जन्म लूँगा कि जैसा तो मैं टो में जन्म लूप में जन्म आपके जैसा तो श्रूप में जन्म लूप में जन्म लूप में गवान कहते हैं